Silviculture में अभी तक हम लोग क्लाइमेटिक फैक्टर्स को डिस्कस कर रहे थे और क्लाइमेटिक फैक्टर्स में जो अपना लास्ट क्लास थी उसमें हम लोगों ने जो अपनी मॉइस्चर है कि इंडिया में जो मॉइस्चर के सोर्सेस हैं, जैसे कि अपनी मानसून वाला है, साइक्लोनिक है, वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस है, यहाँ तक डिस्कस कर चुके थे। अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो मॉइस्चर है उसकी जो एक्सट्रीम है, जैसे कि कहीं पे वाटर लॉगिंग हो जाए जहाँ मॉइस्चर बहुत ज़्यादा हो रही हो, जैसे अपने पास वेस्टर्न घाट का एरिया है, नॉर्थ ईस्ट में है जो गारो खासी जयंतिया वाला रीजन है। ये अपने फॉरेस्ट के हिसाब से देख लिया जाए तो अपने यहाँ जो रिवर्स है, जैसे कान्हा नेशनल पार्क है तो नेशनल पार्क है, उनके बीच में जो रिवर स्ट्रीम है तो रिवर जो बेड है उसमें ये वाटर लॉगिंग की कंडीशन मिल जाती है। या फिर जो नेचुरल डिप्रेशन है, जैसे कि मणिपुर में लोकटक लेक है, तो आपने उसके बारे में सुना होगा, जो उसमें फुमदी है वो अक्सर एग्जाम्पल में आती रहती हैं, क्वेश्चन भी आए हैं एमसीक्यू बेस्ड जो अपने यूपीएससी प्रीलिम है उसमें। तो वाटर लॉगिंग कंडीशन है, ये वो है जहाँ मॉइस्चर के एक्सट्रीम हो जाए। सेकेंड कंडीशन है कि मॉइस्चर की बहुत ज़्यादा कमी हो जाए, सूखा पड़ जाए, ड्राउट की कंडीशन है। तो पहले हम लोग वाटर लॉगिंग या जो फ्लडिंग है उससे समझ लेते हैं। अब फ्लडिंग कैसे हो रही है, क्यों हो रही है, ये तो कॉमन सी चीज़ है कि या तो रेनफॉल बहुत ज़्यादा है जैसे वेस्टर्न घाट है, या फिर जो भी वाटर शेड है उसकी उस रेनफॉल को होल्ड करने की जो कैपेसिटी वो कम है, या फिर कई बार होता है कि वाटर शेड में जो सरफेस है वो हार्ड है, जैसे कि चंबल के रेवाइंस हैं, यहाँ पर जो सॉइल सरफेस है, सब सरफेस है, यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट बहुत ज़्यादा है तो हार्ड सरफेस है, तो जो भी वाटर होता है वो जल्दी से रैपिडली वहाँ से रन ऑफ हो जाता है और कुछ जो एरिया जहाँ पर वो भर जाता है वहाँ वाटर लॉगिंग हो जाएगी, पुअर ड्रेनेज। तीसरा हो सकता है रिवर बेड वाले एरिया में कि रिवर बेड में सिल्टेशन होने की वजह से जो पानी है वो अपने चारों तरफ फैल जाता है इधर उधर, तो वहाँ ये सिल्टेशन वाला एक इशू है जिसकी वजह से वाटर लॉगिंग हो जाती है। आप समझेंगे कि आखिर वाटर लॉगिंग होने से समस्याएं क्या क्रिएट होती है। आप इसे ऐसे लिंक करके चलेंगे कि वैसे पेपर वन की सेक्शन बी में एक सब्जेक्ट आता है एफोरेस्टेशन ऑफ डिफ़िकल्ट साइट, उसमें ये वाटर लॉगिंग वाली जो साइट है इसके कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, तो वहाँ पर भी हम लोग जो समझेंगे ये काम देगा।
और एक क्वेश्चन आता है कि जो प्लांटेशन वर्क है जो हम लोग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता है वो अक्सर फेल क्यों हो जाता है। तो फेल होने में बहुत सारे कॉजेज़ हैं, लगभग ट्वेंटी के आसपास हो जाते हैं, जिसमें वाटर लॉगिंग भी एक फैक्टर है। तो हम लोग समझेंगे कि आखिर वाटर लॉगिंग के साथ क्या-क्या समस्याएँ जुड़ी हुई हैं। मैं मान लेता हूँ कि ये एक सॉइल सरफेस है और यहाँ पर हम लोग एक अपना प्लांट लगा देते हैं। ये अपना प्लांट हो गया, ये इसकी रूट्स हो गई। नॉर्मल कंडीशन में जो सॉइल है इसको हम मान के चलते हैं कि जो अपने पास सॉइल है, वैसे सॉइल साइंस में पढ़ेंगे, फॉरेस्ट सॉइल आपकी मैं नेक्स्ट सेक्शन में दिया गया है सब्जेक्ट में, वहाँ पढ़ेंगे कि जो अपनी सॉइल होती है उसका फिफ्टी परसेंट पार्ट होता है सॉलिड और फिफ्टी परसेंट जो पार्ट है वो है स्पेस। ये फिफ्टी परसेंट जो सॉलिड है इसमें मान के चलते हैं कि फोर्टी फाइव परसेंट है वो है इनऑर्गेनिक मिनरल्स और फाइव परसेंट है वो है अपना ऑर्गेनिक मैटर। ये ऑर्गेनिक मैटर है वो फाइव परसेंट पार्ट बनाएगा इस सिलेबस का, इस सॉलिड पार्ट का। और रिमेनिंग जो फिफ्टी परसेंट पार्ट है इसमें थोड़ा ऊंच नीच होगी, जिसमें ट्वेंटी से थर्टी परसेंट जो हिस्सा है वो बनाती है एयर और रिमेनिंग जो ट्वेंटी से थर्टी है वो बनाएगा वाटर। ट्वेंटी से थर्टी मीन्स इसमें फ्लक्चुएशन रहता है, कहीं वाटर ज़्यादा हो गया तो एयर कम हो जाएगी या वाटर कम हो गया तो वो स्पेस एयर कवर कर लेगी। अब अगर इस एरिया में वाटर लॉगिंग हो जाती है, वाटर बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो यहाँ कौन-कौन सी समस्याएं खड़ी होने वाली हैं। पहला तो वाटर रन ऑफ वाटर यहाँ नहीं है, वाटर का रन ऑफ नहीं हो रहा, तभी तो यहाँ लॉगिंग हो गई। तो वाटर जब कंटिन्यूस भरा रहेगा तो वाटर क्या होगा, धीरे धीरे डाउन परकोलेट हो रहा होगा। इसे बोलते हैं परकोलेशन। आगे शब्द देखेंगे, परकोलेशन मतलब पानी का डाउनवर्ड मूवमेंट। ये जो परकोलेशन है इसके साथ क्या होगा कि जो ऊपर की सॉइल में जो भी अवेलेबल मिनरल्स थे, जो अवेलेबल ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटीट्यूट्स थे, वो सभी के सभी डाउनवर्ड परकोलेट कर जाते हैं। यानी कि ये जो प्रोडक्शन सिस्टम था, जो इकोसिस्टम था प्रोडक्शन का, इससे ये मिनरल्स आउट हो गए। पहला लॉस। दूसरा, प्लांट्स की जो रूट्स हैं ये रेस्पिरेशन करती हैं। आपको पता है कि प्लांट्स की रूट्स हैं वो वाटर एब्जॉर्ब करती हैं, तो वाटर एब्जॉर्प्शन के लिए या उनको खुद को ज़िंदा रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, रेस्पिरेशन। और वाटर एब्जॉर्प्शन में जो एनर्जी रिक्वायर होती है वो भी ये रेस्पिरेशन से ही मिलती है।
और रेस्पिरेशन, श्वसन, इसके लिए हमें रिक्वायर है ऑक्सीजन। और ये रूट्स ऑक्सीजन कहाँ से लेती हैं? इस सॉइल वाले मीडियम से। अगर वाटर लॉगिंग हो जाती है, इसका मतलब है कि ये जो एयर स्पेस है 20 से 30 परसेंट, ये एयर स्पेस हो जाएगा गायब और पूरा वाटर हो जाएगा लगभग 48 से 49 परसेंट। फिफ्टी परसेंट क्यों नहीं बोला? देयर इज़ पॉसिबल कि एक दो परसेंट एयर कहीं ट्रैप रह जाए, तो मेजोरिटी जो है वो वाटर हो जाता है। तो रूट्स को क्या नहीं मिलेगी, यहाँ से एयर नहीं मिलेगी, तो रूट्स रेस्पिरेशन कर पाएंगी नहीं। रेस्पिरेशन नहीं होगा तो प्लांट में वाटर एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। और इसका रिजल्ट है कि प्लांट्स ऐसे कैरेक्टर शो करेगा कि यहाँ की जो मिट्टी है उसमें वाटर की डेफिशिएंसी है, भले ही ये पानी में खड़ा हुआ है बट ये वाटर डेफिशिएंसी के सिम्टम्स शो करेगा। यानी कि यहाँ पर क्योंकि वाटर एब्जॉर्प्शन नहीं हो पा रहा है तो यहाँ ऊपर जो भी वाटर था वो ट्रांसपिरेशन कर दिया प्लांट्स ने, तो यहाँ विल्टिंग शो हो जाएगी, प्लांट जो है वो मुरझा जाएगा। ये है अपना विल्टिंग वाला दूसरा इशू। तीसरा भी इशू ख़त्म नहीं हुआ है। जब यहाँ पर ऑक्सीजन एब्सेंट हो जाएगी तो यहाँ पर वो बैक्टीरिया जो कि एनएरोबिक होती है, एनारोबिक, एनारोबिक बैक्टीरिया, ये एक्टिव हो जाएंगे, क्योंकि अब इनके लिए यहाँ फेवरेबल इन्वायरमेंट क्रिएट हो गया है। इसका रिजल्ट होगा ये बैक्टीरिया यहाँ की सॉइल में जो बहुत सारे मिनरल्स हैं इन्हें कर देंगे फिक्स। फिक्स या फिक्सेशन जो प्रोसेस है, फिक्स करने का मतलब है कि वो मिनरल्स जो पहले फ्रीली अवेलेबल थे प्लांट्स के लिए, अब प्लांट्स अपनी रूट्स के थ्रू इन मिनरल्स को एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, यानी कि मिनरल्स को इन्होंने एक कर दिया अनअवेलेबल फॉर्म में। दूसरा, ये बहुत सारे टाइप के यहाँ एसिड्स क्रिएट करेंगे, जनरेट करेंगे। उसका रिजल्ट होगा कि यहाँ का जो पीएच है वो नीचे चला जाएगा, डाउन चला जाएगा। डाउन पीएच और एनारोबिक बैक्टीरिया की जो एक्टिविटी है उसे प्रमोट करता है और पीएच जनरेट होगा, तो एक विशियस साइकिल चालू हो जाती है। और ये डाउन पीएच का एक रिजल्ट होता है कि बहुत सारे मिनरल्स जैसे कि लो पीएच पे फॉस्फेट अनअवेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। अगर सिंपल वे में समझें आप तो किसी भी प्लांट को नॉर्मल ग्रोथ करने के लिए 17 टाइप के मिनरल्स की ज़रूरत होती है। ज़्यादातर मिनरल्स 5.5 के पीएच से लेके 7.5 के पीएच तक अवेलेबल है। उससे ऊपर चला जाए या उससे नीचे चला जाए तो कुछ ना कुछ मिनरल्स ऐसे होते हैं जो एसिडिक मीडियम में फिक्स हो जाते हैं और कुछ बेसिक यानी कि 7.5 से ऊपर जाते हैं तो फिक्स हो जाते हैं। तो यहाँ पीएच लो गया यानी कि बहुत सारे मिनरल्स यहाँ हो जाएंगे फिक्स, जैसे फास्फोरस। फास्फोरस को आपको जानते हो कि कोई भी प्लांट्स है उसमें जो भी एनर्जी का ट्रांसलोकेशन होता है वो एटीपी के फॉर्म में होगा, और एटीपी में फास्फोरस मेन कंपोनेंट है, यानी कि एनर्जी जो है उसकी सप्लाई ब्लॉक हो जाएगी। एक टाइप से इसकी कंडीशन है लीबिया जैसी हो गई, इनकी लाइट ही कट गई, कनेक्शन कट गया। तो यहाँ वाटर लॉगिंग की थर्ड कंडीशन क्या हो गई, एनारोबिक एक्टिविटी। तो सीधे सीधे यहाँ तीन इशू क्रिएट हो गए वाटर लॉगिंग से। यहाँ इशू अपने ये तीन से बहुत सारी कंडीशन है जहाँ पर हमारी प्लांटेशन फेल हो जाती है, तो ये इशू ध्यान रखना है, आगे भी ये बार बार आएंगे आपके केस में। नेक्स्ट ये भी है कि कई बार फ्लडिंग जब है ज़्यादा हो जाती है तो अपनी जो भी रीजनरेशन वर्क कर रहे होते हैं, पाँच साल दस साल का काम होता है, और यहाँ अगर चार पाँच मंथ के लिए पानी भर जाए तो इस एरिया में जितनी भी रीजनरेशन है वो सब की सब डेथ कर जाती है, और इसका मतलब है कि आपकी चार पाँच साल की मेहनत ख़त्म, तो रीजनरेशन भी वॉश आउट या प्लांटेशन वर्क ख़त्म। ये तो है वाटर लॉगिंग वाला इशू। अब देख लेते हैं कि पानी की कमी हो जाए, वाटर की स्कार्सिटी, जैसे कि ड्राउट हो गया। अब ड्राउट के लिए तो कोई ऐसा है नहीं, पेनिनसुलर रीजन में ऑलरेडी ड्राउट की कंडीशन कई बार बन जाती है। राजस्थान का अपना एरिड जो है, सेमी एरिड रीजन है, वो तो सीधा ड्राउट का है। तो यहाँ टॉपिक में हम लोग समझेंगे कि ड्राउट जो पड़ता रहता है अपने यहाँ, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो सेमी एरिड और एरिड रीजन में आसानी से ग्रो कर जाते हैं, यानी कि उनके अडेप्टेशन क्या है इस पर्टिकुलर रीजन में इजीली ग्रो करने के लिए। यहाँ पर जो प्लांट्स हैं उन्हें तीन कैटेगरी में बांटा जाता है। पढ़ना क्यों है इसे, क्योंकि ये जो टर्म है फॉरेटोफाइट्स, वाटर स्टोरर या सकुलेंट, ओपनसिया वगैरह है, ये चीज़ें टर्म सीधे सीधे क्वेश्चन आ चुके हैं, तो इस वजह से सीधे सीधे टर्मों को समझने के लिए इसे थोड़ा डिस्कस कर रहे हैं। यानी कि जैसे ड्राउट है उससे प्लांट्स का जो अडेप्टेशन है वो तीन टाइप का है। पहला है ये ड्राउट मतलब सूखा है, आप ऐसे समझ ले कि गरीबी है। तो एक वो प्लांट्स हैं जो अपनी रूट्स को इतना डीप, इतना गहरा लेके जाते हैं कि बाहर कितना भी ड्राउट हो उन पर फ़र्क नहीं पड़ता, वो जो डीप टैप वाटर है वहाँ से वाटर इजली कैच कर लेते हैं। तो जो फर्स्ट कैटेगरी है इन्हें बोलते हैं वाटर टैपर। इसमें आते हैं जैसे मस्किट वीन मीन्स अकेसिया, निलोट का है, कटेचू है। मेनली इसमें आ जाता है अपना अकेसिया में जो खेजड़ी बोलते हैं, acacia juliflora, juliflora, acacia cineraria, तो ये जो हैं ये यहाँ पर इजीली ग्रो कर जाते हैं। सॉरी, यहाँ पर मैं गलत बोल गया हूँ, अकेसिया निलोटिका वगैरह है, ये प्रोसोपिस आते हैं, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा और प्रोसोपिस सिनेरेरिया, खिजड़ी, सिनेरेरिया होता है खिजड़ी। और ये जूलीफ्लोरा है, इसे हम लोग विलायती कीकर भी बोलते हैं या नॉर्थ में बोलते हैं दक्षिणी, तो वो है ये मैक्सिकन है। तो ये जो मस्केट बीन है इसकी डीप रूट होती है, इजीली उसे टैप कर लेते हैं। सेकंड जो है वाटर सेवर, इसका मतलब है कि ये कुछ इस टाइप की मैकेनिज्म अडॉप्ट करेंगे जिससे वाटर का जो लॉस है, जो भी वाटर है इनके पास वो लॉस ना हो, जिससे ये आराम से बच जाए। जिससे ये इनके जो स्टोमेटा है लीफ में, वो लीफ के अंदर धसे होंगे, जिसे बोलते हैं संकन स्टोमेटा। इनकी लीव्स जो है उसमें एक तो स्टोमेटा कैविटी में होंगे, जिसे बोलेंगे संकन। ऊपर इनके ऊपर कहीं वाटर लॉस ना हो जाए तो बहुत ही मोटी थिक क्यूटिकल जो है उसकी लेयर बना लेते हैं, वो वैक्स की होती है तो वाटर प्रूफ हो गई। तीसरा, इनकी जो लीव्स है उसके अंदर जो टिश्यू है, सेल्स है, उसका इतना ज़्यादा हाई ऑस्मोटिक प्रेशर होता है कि वाटर चाह के भी वहाँ से निकल नहीं पाता है। नेक्स्ट अब इशू आता है कि आखिर फिर ये जो वाटर सेवर प्लांट्स हैं, डे टाइम में जब इनके बॉडी टेम्परेचर गर्मी से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो ये अपना बॉडी टेम्परेचर कैसे मेंटेन करते हैं, क्योंकि ट्रांस ट्रांसपिरेशन जो है वो एक बॉडी टेम्परेचर का एक सीधा सीधा मैकेनिज्म है। तो वो कैसे करेंगे, तो इनके जो स्टोमेटा है वो डे में ना खुल के नाइट में खुलेंगे, तो कुछ ही वाटर को लॉस कर पाएंगे ये। नेक्स्ट एक अडाप्टेशन और है, यहाँ पर देखोगे कि इनमें थॉर्न है। ये जो आपको दिख रहे हैं पत्ती जैसे, लीव्स जैसे, वो ये लीव्स नहीं है, ये इनका मेन स्टेम है। लीव्स तो थॉर्न में कन्वर्ट हो गए और मेन स्टेम ही ग्रीन होकर के फोटोसिंथेसिस का काम कर लेता है, तो इन्हें बोलेंगे वाटर सेवर। थर्ड कैटेगरी है जिन्हें बोलते हैं वाटर स्टोरर। ये क्या करेंगे, पानी को भर भर के रखेंगे अपने अंदर। इसमें अपना कैक्टस है, यूफोर्ब्स जो है, यूफोर्बिया में बहुत सारे हैं, जैसे जेट्रोपा जो है वो भी इसी कैटेगरी का प्लांट्स है, इसी फैमिली का प्लांट्स है। ये इनमें जो आउटर लेयर है वो बहुत ज़्यादा वैक्सी होगी और ये सीधा सीधा वाटर को स्टोर करके रखेंगे, निकलने नहीं देंगे। वाटर स्टोरर, इन्हें सकुलेंट प्लांट्स भी बोला जाता है। अब आपसे पूछा क्या जाएगा, जैसे इस टाइप के क्वेश्चन है, explain survival strategy of the following groups of plants.
फरेटोफाइट, जीरोफाइट, जीरोफाइट मतलब वाटर स्टोरर और सकुलेंट प्लांट्स। यहाँ पर है हेलोफाइट्स। हेलोफाइट्स मीन्स वो प्लांट्स जो बहुत ज़्यादा हेलाइन यानी कि साल्टी सॉइल में ग्रो करते हैं। इकोलॉजी में पढ़ा होगा, अदरवाइज फॉरेस्ट सक्सेशन में इस टर्म को फिर से डिस्कस करेंगे। What are the morphological, anatomical and physiological feature are suitable for xerophytic plants? तो यहाँ फिजियोलॉजिकल फीचर को तो हमने डिस्कस कर लिया है। आप इसके मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमिकल बेसिक चीज़ें वही हैं कि एनाटॉमी टिश्यू लेवल पे उसकी मैं टिश्यू लेवल में ऑस्मोटिक प्रेशर का इशू आ जाता है कि हाई ऑस्मोटिक प्रेशर है, सेल्स का साइज भी छोटा ही रहता है, कुछ हीट स्टॉक प्रोटीन्स भी रहती हैं जिसमें जहाँ इस रीजन में जो हाई हीट होती है उससे उसके एंजाइम डिजनरेट नहीं होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इससे रिलेटेड है अपने। कुछ और रिलेटेड क्वेश्चन हैं स्टेट से रिलेटेड, आप इन्हें यहाँ पर डिस्कस कर लेना, देख लेना, थोड़ा बहुत एक बेसिक हेल्प हो जाएगी चीज़ों को और समझने में, और ज़्यादा कोई इम्पोर्टेंट होगा नहीं। एक टर्म और है, मैं बेसिक टर्म समझा देता हूँ कि अक्सर हम लोग बार-बार बोलेंगे कॉनिफर्स, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पता होगा वैसे ही, लेकिन कॉनिफर्स का मतलब वैसे जिन्हें नहीं मालूम है कि जो कोल्ड एरिया में ट्री उगने वाले हैं, हिमालय में जो ग्रो करते हैं, क्योंकि उनका शेप है वो कॉनिकल होता है, इसलिए हम उन्हें कॉनिफर्स बोलते हैं। अब देखेंगे अपना next topic, edaphic factors. Edaphic का मतलब वो फैक्टर्स जो सॉइल से रिलेटेड है, मिट्टी से जुड़े हुए हैं। अब सॉइल के साथ क्या है, दो इशू आते हैं। एक तो है कॉन्सेप्चुअल पार्ट, जैसे कि फॉरेस्ट सॉइल या सॉइल क्या है, सॉइल का कैसे फॉर्मेशन होता है, इंडिया में सॉइल का क्या डिस्ट्रीब्यूशन है, डिस्ट्रीब्यूशन लास्ट ईयर आया भी था, सॉइल की जो फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, ये सारे हिस्से हैं। इन्हें हम लोग यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इसके लिए एक डेडिकेटेड चैप्टर है अपना पेपर वन के सेक्शन बी में, फॉरेस्ट सॉइल, वहाँ ये सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर हम लोग सिल्वीकल्चर में केवल वही सॉइल के फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे जिनका ट्री की ग्रोथ से रिलेटेड लिंकेज है। जैसे कि सॉइल में तीन बेसिक चीज़ें हैं कि सॉइल में एक माइकोराइजा का इशू आता है, सॉइल से प्लांट माइक्रो न्यूट्रिएंट लेते हैं, सॉइल में बहुत सारे टाइप के हम आजकल बायो फर्टिलाइज़र देते हैं, उन्हें यूज़ करते हैं। तो इन सारी चीज़ों को समझेंगे। और प्लांट्स के अंदर न्यूट्रिएंट साइकिलिंग, आजकल उसके क्वेश्चन स्टेट में काफ़ी आए हैं, तो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग को थोड़ा समझ लेंगे। वैसे एग्रो Forestry में भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन आए हुए हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे माइकोराइजा को कि आखिर ये माइकोराइजा है क्या। वैसे एक बेसिक शब्द समझ लेते हैं, माइको, माइकोलॉजी, माइकेली, ये माइको जो शब्द है वो यूज़ किया जाता है फंजाई के लिए।
और जो राइजा शब्द है, राइजोम, राइजोस्फीयर, ये शब्द यूज किया जाता है रूट्स के लिए। अब यहाँ पर दो लिंकेज बन रहे हैं, एक तरफ है आपकी फंजाई और दूसरी तरफ है रूट्स। यानी कि माइकोराइजा का मतलब है कि एक तरफ आपकी फंजाई आ रही है और दूसरी तरफ जो हायर है, क्योंकि देखो प्लांट्स में ये जो आपकी फंजाई है ये भी प्लांट्स ही है, ये लोअर कैटेगरी के प्लांट्स है और ये अपर कैटेगरी की प्लांट्स हैं। ट्री जो है जिम्नोस्पर्म या एंजियोस्पर्म, ये हायर कैटेगरी है और फंजाई है वो थैलोफाइट्स में आती है। तो माइकोराइजा का मतलब है हायर प्लांट्स का जो लोअर कैटेगरी के प्लांट्स है उनके साथ एक टाइप का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, उसे बोलते हैं माइकोराइजा। माइकोराइजा ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, इस शब्द को याद रखना क्योंकि ये जो मेन टर्म होते हैं जिन्हें आपको डेफिनेशन में लिखना ही होता है वो है, एक है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, दूसरा between fungi and higher plants. ये डेफिनेशन हो गई कि माइकोराइजा होता क्या है। अब मुद्दा आता है कि आखिर माइकोराइजा की जो स्टडी है वो आपके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। सीधी सी बात है, हमें फंजाई प्लांट के बीच में क्या रिलेशन है वो मुद्दा नहीं है। अपना मुद्दा है कि जब भी हम कहीं प्लांटेशन वर्क करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि सॉइल जो है वो कम फर्टाइल है या वहाँ पर कुछ जैसे फास्फोट, फास्फोरस है वो अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, तो ये माइकोराइजा कुछ हद तक फास्फोरस प्रोवाइड करवा देता है। वहाँ पर वाटर एब्जॉर्प्शन कम हो पा रहा है, सॉइल बहुत ज़्यादा टिपिकल है, जैसे कि सेलाइन सॉइल है जहाँ पर सॉइल में साल्ट बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर ये माइकोराइजा प्लांट को आसानी से सक्सेसफुल बना देता है क्योंकि वहाँ से भी मिनरल्स निकाल लेता है। इसका जो टोटल वाटर एब्जॉर्प्शन का एरिया बढ़ जाता है, तो अगर एरिया में मॉइस्चर कम भी है तब भी प्लांटेशन के सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तीसरा, ये केवल यहीं पे काम नहीं करेगा, प्लांट्स की जो बीमारियों से लड़ने की कैपेसिटी है, डिफेंस मैकेनिज्म, वहाँ पर भी रोल प्ले करता है और बहुत सारे हार्मोन भी प्रोड्यूस करता है जिससे प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो रैपिड हो जाती है। यानी कि इनका कुल सेंस है कि माइकोराइजा जो अपने प्लांटेशन के वर्क हैं उनके सक्सेसफुल होने में एक टाइप से सिक्योरिटी, एक ब्लैंक चेक की तरह काम करता है, इसलिए हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। अब माइकोराइजा के साथ इशू है कि इसके कुछ टाइप होते हैं। टाइप को ध्यान से समझना है क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो ऑलमोस्ट हर साल आ जाते हैं। माइकोराइजा की डेफिनेशन आपकी Introduction पार्ट के लिए हो गई। अब पहला टाइप आएगा जिसे बोलते हैं एक्टोमाइकोराइजा।
क्या बोलते हैं? एक्टो माइकोराइजा। अब एक्टो का मतलब है बाहर, सरफेस पे, यानी कि यहाँ जो टर्म का सेंस है कि यहाँ जो फंजाई है प्लांट्स की जो रूट्स हैं उनके बाहर कांटेक्ट में है, वो रूट्स के इंटरनल जो सेल्स हैं उसके साथ अभी डायरेक्ट कम्युनिकेशन नहीं बना पा रहे हैं, वो प्लांट्स की सेल्स के आउटर बाउंड्री पे है। ये है एक्टोमाइकोराइजा, यानी कि इसे आप समझ सकते हो कि ये एक टाइप से प्लांट्स और एनिमल के बीच में प्रिमिटिव टाइप का जो सिम्बायोटिक रिलेशन है, जहाँ पर प्लांट्स एनिमल के बीच का सिम्बायोटिक रिलेशन स्टार्ट हुआ ही हुआ होता है। तो इसमें क्या होगा कि फंजाई इसके टिश्यू के साथ या सेल्स के साथ डायरेक्ट जो सेल है उसके साइटोप्लाज्म के साथ फंजाई के जो हाइफी होते हैं, फंजाई है उसकी जो इस टाइप की जो निकले हुए होते हैं फाइबर से, इन्हें बोला जाता है हाइफी, या सिंगल को हाइफा बोलेंगे। तो जो हाइफी है, सॉरी प्लूरल में हाइफा बोलते हैं, सिंगल में हाइफी है। तो जो हाइफी है वो सेल्स के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होते हैं, यानी कि वो एक दूसरे के बीच में जो साइटोप्लाज्म का डायरेक्ट एक्सचेंज नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो फंजाई है वो एक तो इसके बाहर बहुत ज़्यादा एक मोटी थिक लेयर बना लेता है, जिसे बोला जाता है मेंटल या फंगल सीथ बोल दो या मेंटल बोल दो, एक शब्द याद रखो। दूसरा है फंजाई की जो हाइफी है वो रूट्स के अंदर इंटर कर जाएंगे, लेकिन ये इंटर करेंगे इंटरसेल्यूलर स्पेस में, सेल्स के बीच के जो तो स्पेस है उसके बीच में ये कांटेक्ट करने की ट्राई करेंगे कि ये प्लांट्स के जो रूट्स हैं उनके साथ इनके अच्छे से संबंध बन जाए, रिलेशन अच्छे से बन जाए, बट ये बहुत ज़्यादा अच्छे रिलेशन नहीं है। ऐसे बोल सकते हो कि इनिशियल फेज का जो डेवलपमेंट है, तो इनिशियल फेज का ये जो डेवलपमेंट है तो किस टाइप के फंजाई में ही होगा और किस टाइप के प्लांट्स होते हैं जो इस बनाते हैं, तो आप इसमें दोनों ही ले सकते हैं। फंजाई की पांच कैटेगरी हैं, एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज और फाइकोमाइसिटीज। मैं तीन ही डिस्कस करूंगा, ओमाइसिटीज और एक और है, उनका यहाँ अपने लिए कोई सेंस है नहीं। तो फंजाई की जो लो कैटेगरी हैं जैसे कि एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज, इस ग्रुप की जो फंजाई है वो ये चीज़ें काम करती हैं। और जो प्लांट्स हैं वो मेनली होते हैं कॉनिफर्स। कॉनिफर्स का मतलब है जिम्नोस्पर्म। आप लोगों ने अगर प्लांट क्लासिफिकेशन पढ़ा है थोड़ा बहुत तो आपको पता होगा कि प्लांट्स को हम विटेकर का जो क्लासिफिकेशन है उसमें पांच कैटेगरी हैं। सबसे नीचे आते हैं थैलोफाइट्स, जिसमें आते हैं अपनी फंजाई और एल्गी।
ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, फिर जिम्नो और एनजीओ। एनजीओ में अपनी फूड क्रॉप है। जिम्नोस्पर्म कम डेवलप है, एंजियोस्पर्म उनसे ज़्यादा डेवलप है। तो ये इधर है फोर्थ कैटेगरी जिम्नोस्पर्म और इधर है फंजाई। फंजाई में भी लोअर कैटेगरी एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज। तो ये कॉम्बिनेशन एस्को और बेसिडियो का और इधर कॉनिफर्स का है। हालांकि ये कैजुराइना और यूकेलिप्टस में भी होता है, अदर स्पीसीज भी हैं, लेकिन ब्रॉड सेंस में ये मेनली कॉनिफर्स के साथ होता है। यानी आप एग्जाम्पल याद रख सकते हो कि अगर हमें कहीं आपको ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि यूकेलिप्टस की प्लांटेशन किसी रीजन में फेल हो रही है, तो फेल होने के पीछे क्या रीजन हो सकते हैं, आप क्या रोल प्ले कर सकते हो। तो आप क्या करोगे कि यूकेलिप्टस को जब प्लांटेशन कर रहे हो साथ में माइकोराइजा को भी डाल दोगे। कौन सा वाला डालोगे, एस्को या बेसिडियो वाले को, और वो सक्सेस होने के चांस उसके बढ़ जाएंगे। ये एक कैटेगरी है, इसे बोलेंगे एक्टोमाइकोराइजा। एक्टो का मतलब यहाँ फंजाई उसके बाहरी पार्ट पे है। एक दूसरी कैटेगरी है माइकोराइजा का, जिसे बोलेंगे एंडोमाइकोराइजा। एंडो का मतलब है यहाँ फंजाई जो है वो उसकी जो हाइफी है वो सेल्स के अंदर इंटर करके सेल्स के साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गए हैं। अब क्योंकि हाइफी सेल के साइटोप्लाज्म के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में है, इनके बीच में जो भी मिनरल्स या अदर हार्मोन है, जो भी एक्सचेंज होना है वो अब डायरेक्ट हो जाता है। तो अब इन्हें बाहर जो फंगल मेंटल बना रहे थे, जो हाइफी का पूरा हार्टिंग नेट एक नेटवर्क बना रहे थे, अब उसकी ज़रूरत नहीं होती है। तो ये एक टाइप से आप बोल सकते हो कि ये जो रिलेशन बना था पहले वालों में उसका एक एडवांस फॉर्म है। अब इनके बीच में रिलेशन बहुत मजबूत हो चुके हैं, स्ट्रांग हो चुके हैं। तो ये एंडोमाइकोराइजा है। अब एंडोमाइकोराइजा जो है वो आज के टाइम की जितनी भी 90% स्पीसीज है, मेजोरिटी जो है अपनी एंजियोस्पर्म है। सभी के सभी ये सभी के सभी क्या है, एंजियोस्पर्म्स होते हैं। इन सभी स्पीसीज में ये मिलता है 90% हर्बेसियस में। कौन सा, एंडोमाइकोराइजा। इसमें फंगल कौन सा होगा, फाइकोमाइसिटीज होगा। और इधर प्लांट्स कौन से होंगे, हायर प्लांट्स में एंजियोस्पर्म होंगे। तो आप ऐसे इन दोनों के एग्जाम्पल से अपना जो भी 2-4 लाइन का पैराग्राफ बनाना है आपको, वो आसानी से बन जाता है। ये जो एंडोमाइकोराइजा है इसे कई बार एक टर्म और लिया जाता है, वेस्कुलर आर्बस्कुलर माइकोराइजा, वार्म फंजाई या वार्म माइकोराइजा। इसका मतलब क्या है, वेस्कुलर आर्बस्कुलर, वेस्कुलर टिश्यू, आपने अगर टिश्यू पढ़ा हो प्लांट में, थोड़ा बहुत अगर आइडिया हो कि टिश्यू सेल्स होती हैं। वेस्कुलर टिश्यू मतलब प्लांट्स का वो टिश्यू जो वाटर और फूड के कंडक्शन का काम करता है। जाइलम वाटर करता है, फ्लोएम फूड।
तो वो माइकोराइजा जो प्लांट्स की वैस्कुलर टिश्यू के साथ संबंध बना लेता है, उसके कांटेक्ट में आ जाता है, वो है वैस्कुलर आर्बस्कुलर माइकोराइजा। तो हम लोग एंडोमाइकोराइजा क्योंकि ये टिश्यू के साथ बना रहा है तो इसी को टर्म ले दिया जाता है। तो कई बार लोग ऐसा कर लेते हैं कि एंडोमाइकोराइजा, एक्टोमाइकोराइजा और बीच में वाम रख लेते हैं, या फिर दो, दो ही कैटेगरी रखें, अपने यहाँ दो ही रखेंगे, अपने लिए इनफ है। अब इनका एक टाइप से कॉम्बिनेशन देख लें, क्योंकि यहाँ आएगा आपका डिफरेंस। ये है एक्टो, दूसरी साइड है आपका एंडो। एक्टो में क्या होगा, फंगल मेंटल या फंगल सीथ मिलेगी और यहाँ पर बनेगा ये नेटवर्क, जिसे बोलेंगे हार्टिंग नेट, हार्टिंग नेट। जबकि जो एंडोमाइकोराइजा है उसमें ये मेंटल हार्टिंग नेट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ ये डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गया है। यहाँ फंजाई जो फंगल पार्टनर पार्टनर वो है एस्को या बेसिडियो, यहाँ पर होगा फाइको। यहाँ पर मेजोरिटी जो प्लांट्स हैं वो कॉनिफर्स हैं या पाइनेसी फैमिली के हैं, जिसमें चीड़ पाइन है, पाइनस रॉक्सबर्गी, देवदार, सेलिक्स, कैजुराइना, यूकेलिप्टस, ये भी दो इसी के अंडर आ जाते हैं। सेलिक्स भी आ जाता है, सेलिक्स एक्चुअल में कॉनिफर्स ना होके सेलिकेसी फैमिली का है। कुछ डायप्टेरोकार्पेसी के भी हो सकते हैं, अदर के भी है, लेकिन मेजोरिटी जो है वो कॉनिफर्स हैं। आपको कॉनिफर्स में कोई एक दो प्लांट्स चिपका देना है, क्योंकि एग्जाम के टाइम पे इतनी सारी चीज़ें आती नहीं हैं और आपको याद हो ये ज़रूरी भी नहीं है, तो कॉनिफर्स कोई लगा दो सब्जेक्टिव एग्जाम में, इनफ इतना। और यहाँ पर अपने लिए 90% हर्बेसियस है, एग्जाम्पल में कोई भी लगा देना यहाँ पर, चाहे आप टीक लिख दो, साल लिख दो, जो इच्छा हो जाए वो लगा देना यहाँ। इनके डिफरेंस क्यों देखा है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आए हैं अपने, डिफरेंस बिटवीन एक्टो और एंडो, वही बार बार आया, बारह में आया, ग्यारह में आया, आगे भी कई बार आपसे पूछा है, शॉर्ट नोट्स में पूछ लिया, एक्टोमाइकोराइजा को एक्सप्लेन करो, एंडोमाइकोराइजा को करो, तो वो चीज़ें चलती रहीं। अब घुमा फिरा के बात आती है कि इम्पोर्टेंस क्या है माइकोराइजा का, तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग स्टार्टिंग में ही देख चुके कि माइकोराइजा जब उसमें लग जाता है, जैसे एक बार इस पिक्चर को आप देख लो, स्टार्टिंग की है, जैसे ये पिक्चर है, अगर रूट जो नॉर्मल है वही होती है, उसके कंपेयर में इस रूट से यहाँ पर फंजाई के फिलामेंट है, उसके सब फिलामेंट है, तो कुल मिला के सरफेस एरिया बहुत बढ़ा दिया, जिससे यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा वाटर, ज़्यादा से ज़्यादा ये मिनरल्स एब्जॉर्ब कर पाते हैं। फंजाई बहुत सारे टाइप के हार्मोन प्रोड्यूस करता है जो सीधे सीधे प्लांट को मिल जाते हैं, तो इससे रैपिड ग्रोथ हो गई। दूसरा ये सीधा केस है। एक वापस चलते हैं वहाँ पर, तीसरा, फंजाई नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करता है कई बार, तो वो नाइट्रोजन फिक्स वो करेगा लेकिन प्लांट को शेयर कर देगा, तो प्लांट को नाइट्रोजन की जहाँ ऐसी एरिया जहाँ डेफिशिएंसी है वहाँ पर प्लांट बेटर परफॉर्म कर पाएगा। हार्मोन वाला इशू हो गया, बेटर एब्जॉर्प्शन कर पाएगा किसका, सॉइल मॉइस्चर का और मिनरल्स का। एक है कि माइकोराइजा जो है, जैसे कि बहुत सारे अनअवेलेबल मिनरल्स हैं, क्योंकि जैसे सॉइल का पीएच डाउन है वाटर लॉगिंग वाली एरिया में, तो पीएच डाउन होने से फॉस्फेट क्या है वो फिक्स है सॉइल में। अब फॉस्फेट फिक्स है तो प्लांट तो एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, लेकिन माइकोराइजा एब्जॉर्ब कर सकता है, क्योंकि माइकोराइजा क्या है, फंजाई है, और फंजाई खुद फूड नहीं बनाता है, तो उसकी एक मैकेनिज्म होती है अपनी फूड को एब्जॉर्ब करने की, कि फंजाई का जो फिलामेंट है ये कुछ केमिकल रिलीज करेगा बाहर का जो मीडियम है, और उससे मिनरल्स को सीधा सीधा एब्जॉर्ब कर लेगा। ये फंजाई वही है जो ब्रेड मोल्ड है, जैसे आपके रोटी वगैरह पे फंजाई लग जाती है उसी टाइप की है, बट फंजाई की कैटेगरी अलग है, लेकिन फंजाई वही होती है, उसे भी फंजाई बोलते हैं, अलग अलग फंजाई की कैटेगरी है। तो ये क्या है कि जो सरफेस में या सॉइल में जो फॉस्फेट है जो अनअवेलेबल फॉर्म में है, ये दुनिया भर के एसिड डाल करके फॉस्फेट को अवेलेबल करेगा और ख़ुद एब्जॉर्ब कर लेगा, और एक बार इसने एब्जॉर्ब कर लिया वो आराम से प्लांट को अवेलेबल करा देगा। यानी कि बहुत सारा जो अवेलेबल अनअवेलेबल टाइप के जो मिनरल्स हैं जो अवेलेबल नहीं है प्लांट को, चाहे सॉइल की हाई पीएच हो या लो, वो भी ये अवेलेबल करा देता है। दो और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो पिछले साल नहीं पढ़ाई गई थी, इनमें एक मैंने ये नहीं पढ़ाई गई थी। ऐसा नहीं है कि माइकोराइजा ने ज़मीन से जितना भी फॉस्फेट एब्जॉर्ब किया वो पूरा का पूरा उठा के प्लांट को दे दिया। देखने में आया है कि बहुत सारा जो बल्क में फॉस्फेट है जो एक्सेस में इसने एब्जॉर्ब किया है, ये अपने पास एज ए रिजर्वायर करके रख लेता है, लगभग 80 से 90 परसेंट, और प्लांट को नहीं देता है। बोलता है तुम एक्स्ट्रा लेके करोगे क्या, बर्बाद कर दोगे। और जब प्लांट को फॉस्फोरस की दिक्कत आए तब ये वहाँ से सप्लाई कर देता है, यानी कि एक टाइप से रिजर्वायर की तरह काम करता है, फॉस्फेट रिजर्वायर। और एक नेक्स्ट है माइकोराइजल इंड्यूस रेजिस्टेंस। इस पे क्वेश्चन भी आया है कि माइकोराइजा आखिर कैसे एक प्लांट से दूसरे प्लांट्स के बीच में कम्युनिकेशन को प्रमोट कर देता है और उसकी डिजीज से, इंसेक्ट पेस्ट के अटैक से लड़ने की जो कैपेसिटी है वो बढ़ा देता है। देखो, पहली सिंपल सी बात है, अगर आप पतले हो, कमज़ोर हो तो आपकी बीमारियों से लड़ने की कैपेसिटी कम होगी, लेकिन अगर आपको कोई भर भर के खिला रहा हो तो आपकी हेल्थ बहुत स्ट्रांग होने वाली है। इसका रिजल्ट है आप स्ट्रांग होगे तो जो भी डिजीज़ है उनसे आराम से लड़ लोगे। तो माइकोराइजा पहला क्या काम कर रहा है, आपके प्लांट को बहुत सारा हार्मोन दे रहा है, बहुत सारा नाइट्रोजन फास्फोरस दे रहा है, मिनरल्स है वो दे रहा है। इसका रिजल्ट है कि प्लांट्स हेल्दी है। पहला तो काम यहाँ कर देता है।
दूसरा, बहुत सारे टाइप के ये केमिकल भी प्रोड्यूस करता है जो कई बार प्लांट्स को छोटी मोटी डिजीज से लड़ने में हेल्प करता है। तीसरा है कि सॉइल में माइकोराइजा बहुत फैल रखा होता है। मान लेते हैं कि कभी एक प्लांट पर किसी इंसेक्ट ने अटैक किया, ये प्लांट क्या कर रहा होगा, इस इंसेक्ट से लड़ने के लिए बहुत सारे टाइप के हथियार निकाल रहा होगा। जैसे ऐसे समझ लो कि आपने यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया, यूपीएससी का एग्ज़ाम आता है और आप उससे लड़ते हो, आप कई बार सक्सेस होते, कई बार फेल, अक्सर फेल हो जाते हैं। तो जब प्लांट कोई फेल होता है, लेकिन उसे फेल भले ही हुआ हो, लेकिन उसे समझ में आ जाता है कि उसने ये चार हथियार चला लिए, इनका कोई असर नहीं हुआ, उसे ये चला लेना चाहिए था तो शायद काम हो जाता है। तो इंसेक्ट पेस्ट के अटैक से ये प्लांट तो मर गया, लेकिन इसने जो इन्फॉर्मेशन है, जो केमिकल जनरेट किए थे, वो केमिकल इसकी प्लांट की बॉडी में है। अब फंजाई क्या है, इधर इसके भी कांटेक्ट में है, इधर इसके भी कांटेक्ट में है, भाईचारा चल रहा है इसका। तो ये क्या करेगी, इसके केमिकल्स हैं वो फंजाई के पास पहुँचे, फंजाई के टिश्यू में आ गए क्योंकि सीधे सीधे कांटेक्ट कर रखे हैं, और इसके टिश्यू के थ्रू इसके कोई टिश्यू में पहुँच गए। तो इस प्लांट पे जिस पे अभी अटैक भी नहीं हुआ, उसे ये गेन हो गया है कि यूपीएससी का एग्ज़ाम है वो अभी पड़ोसी पे आया है इंसेक्ट पेस्ट, अब वो उस पर खुद पे आने वाले। आप यूपीएससी को इंसेक्ट पेस्ट नहीं माने, मेरा कहने का मतलब केवल समझाने के लिए है कि कोई इंसेक्ट पेस्ट का अटैक आया है और उसे मारने के लिए चार हथियार चलाए गए, चार टाइप के डिफेंसिव केमिकल प्रोड्यूस किए गए जो प्लांट कर सकता था, उनका इफेक्ट उस पर निग्लिजिबल है। तो ये क्या करेगा, कुछ अदर टाइप के जो इसके पास टूल होंगे उन्हें यूज करेगा और पॉसिबिलिटी है कि ये जो नए टूल होगा वो काम कर जाए। तो यहाँ रेजिस्टेंसी का काम करेगा ये। कई बार ऐसे केमिकल्स जो इसने क्रिएट करे, एंड में क्रिएट करे, उनका इम्पैक्ट है, लेकिन इतना डैमेज पहुँच चुका है कि ये प्लांट लगभग निकल ही जाएगा। तो जो केमिकल इफेक्टिव है वो उसके पास इंफॉर्मेशन पहुँच गई और अब ये इफेक्टिव केमिकल्स को प्रोड्यूस कर लेगा और इसका रिजल्ट ये बच जाएगा। तो यहाँ माइकोराइजा है वो प्लांट्स के डिफेंस में रोल प्ले करता है। अब ये जो माइकोराइजा के रोल्स हैं उन सबको यहाँ एक सिंपल टेबुलर फॉर्मेट में दे दिया है, आप इसे पढ़ लोगे, आराम से काम हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि माइकोराइजा से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, discuss in detail the kinds of mycorrhiza, आप आराम से काइंड्स में माइकोराइजा को इंट्रो में डेफिनेशन लिख लोगे, फिर उसके काइंड लिख दोगे, एक्टो और एंडो, या एक्टो एंडो और वैम। वैसे कभी ऐसा होता नहीं है कि एक्टो और एंडो सेपरेट हों, कई बार दोनों एक साथ भी होते हैं मिले जुले।
इसके बेनिफिट क्या हैं? आप दुनिया भर के बेनिफिट हैं, ये टेबल में अभी जो ग्राफ बनाया था इसमें समझ चुके हैं बेनिफिट, तो लिख लोगे। How ectomycorrhizal fungi benefit in soil borne disease. Soil borne मिट्टी से जो जुड़ी हुई डिजीज़ है उसमें ये फंजाई कैसे हेल्प करती है। सीधी सी बात है, <clears throat> सॉइल बॉर्न की बात की गई तो थोड़ा और डिस्कस कर लेते हैं। कोई डिजीज़ है जो मिट्टी से जुड़ी हुई है, सॉइल में कोई इंसेक्ट पेस्ट है, वो प्लांट की रूट पे अटैक करने वाला है, लेकिन रूट को चारों तरफ से जब माइकोराइजा ने कवर कर लिया तो वो इंसेक्ट के लिए, नेमाटोड्स के लिए, या सॉइल में कोई फंजाई थी जो इसे निगेटिव पहुंचाती थी, तो जो माइकोराइजा है वो उसे स्पेस ही नहीं दे रहा है, स्पेस नहीं देगा, उसे जुड़ने नहीं देगा, तो प्लांट को डैमेज पहुंचा पाएगा नहीं। तो ये एक्स्ट्रा चीज़ और जोड़ लो, स्पेशली जो सॉइल से रिलेटेड डिजीज़ है वहाँ पर हेल्प करता है। तो अगर सॉइल बॉर्न में क्या लिख सकते हो आप, स्पेस नहीं देगा, प्लांट ज़्यादा हेल्दी होगा, एक प्लांट से दूसरे प्लांट्स में डिजीज़ जो भी है कम्युनिकेशन हो जाएगा, तो डिफेंसिव मैकेनिज्म आसानी से डेवलप हो जाएगी। Explain mycorrhiza and their importance in forest nursery. Forest nursery में क्या है इसका इम्पोर्टेंस? वही है कि फॉरेस्ट नर्सरी जिस एरिया में ग्रो कर रहे हो, कई बार वहाँ पर सॉइल पीएच ऊंच नीच होती है, मिनरल्स अवेलेबल करा देगा। यहाँ पर जो है वही चीज़ें घुमा फिरा के पूछी है। एडवांटेज ऑफ माइकोराइजा स्टेट में पूछा गया हो जाएगा। एक बार ये वाम पे शॉर्ट नोट पूछा गया था, तो इस टाइप के आपके में भी आ सकते हैं। तो आप यहाँ पर एक प्रॉपर वे में लिखा गया है इसे कि क्या आप सॉल्यूशन में लिख सकते हो चार पाँच मार्क के क्वेश्चन में, तो आप यहाँ सॉल्यूशन इसका देख लें। आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि जैसे इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि प्लांटेशन फेल क्यों हो जाती है, तो आप वहाँ सक्सेसफुल में देख सकते हैं कि अगर प्लांटेशन को सक्सेस करना है तो मिट्टी से जुड़ी अगर समस्याएँ हैं तो प्लांट्स के साथ हम माइकोराइजा ऐड कर देंगे, अपनी प्लांटेशन के सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। दूसरा, ये चीज़ें ऐसी हैं जो आपको इंटरव्यू के टाइम पे भी काम आती है। अगर आपसे बोल दिया गया कि आपको अगर डीएफओ बना दिया गया है या आप एसीएफ सीएफ लेवल पे, जिस भी लेवल पे आप काम कर रहे हैं, तो आप जो ट्राइबल कम्युनिटी है उसके डेवलपमेंट में कैसे रोल प्ले करेंगे। तो यहाँ जैसे माइकोराइजा है वो भी प्रोड्यूस किया जाता है, क्योंकि नर्सरी में जो माइकोराइजा होता है वो कई बार हम लोग पैकेट के फॉर्म में लेके आते हैं और उसे नर्सरी में ऐड करते हैं। तो इस टाइप के माइकोराइजा प्रोडक्शन के लिए हम लोग सेल्फ हेल्प ग्रुप बना सकते हैं जो इसका प्रोडक्शन करे और उसकी मार्केटिंग कर सकते हैं, और ये हेल्प कर सकता है अपनी प्लांटेशन के जो अक्सर फेल्योर हो जाते हैं उनके सक्सेस होने के रेट बढ़ाने में।
एक क्वेश्चन और आता है कि 2017 में अपने में आया भी था कि जो माइकोराइजा है इनोकुलेशन कैसे करते हैं। I am not sure 17 में क्वेश्चन आया था, बट इस टाइप का कहीं कई बार दो तीन बार क्वेश्चन आए हुए हैं, ऐसा देखने में आया कि माइकोराइजा को किसी नई साइट में या नई नर्सरी के एरिया में कैसे लेके जाते हैं। तो देखो कुछ हैं पुराने तरीके। पुराने में क्या है, जैसे एक तो है कि इस यहाँ पर अपन को पता है कि यहाँ पर माइकोराइजा है, यहाँ इस एरिया की जो मिट्टी है उसे उठाएंगे और इस एरिया में मिट्टी को फैला देंगे, तो उम्मीद कर सकते हैं कि इस एरिया से फंजाई के जो फिलामेंट है वो आ गए होंगे और यहाँ पर डाल दिए तो यहाँ इनोकुलेट हो गए, यहाँ फैल जाएंगे वो। एक तो ये तरीका है और ये सबसे आसान तरीका है, मोस्ट कॉमन मेथड है। लेकिन देखो ये वैसे तरीका है जिसमें हम लोग को पता नहीं है कि यहाँ फंजाई पहुँचा कि नहीं। दूसरा तरीका है कि काम करते हैं, इस पेड़ को ही उठा के इधर लगा देते हैं, इस पेड़ के साथ माइकोराइजा होगा तो उसकी जड़ों के साथ इधर भी पहुंच जाएगा। एक दूसरा तरीका ये है, इसे हम लोग कम ही करते हैं क्योंकि पेड़ को उखाड़ना लगाना ये आसान काम नहीं है। तीसरा तरीका है कि एक काम करते हैं कि यहाँ पर फंजाई जो है उसी को हम उखाड़ते हैं, उसी को पकड़ के ले आते हैं और इधर इनोकुलेट कर देंगे, माइसीलियम इनोकुलेशन। लेकिन फंजाई या माइसीलियम इतना छोटा होता है कि पॉसिबल नहीं हो पाता है। फिर आप जो लेंस है उसे लेके आप देखते रहोगे कि भाई कहाँ है फंजाई, फिर इनोकुलेट हुआ कि नहीं, तो ये इंश्योर कर देते हैं, बट डिफ़िकल्ट काम है। और इसके जो सीड हैं यानी कि स्पोर्स हैं, आप उन्हें पकड़ के इनोकुलेट करो तो ये डिफ़िकल्ट काम हो जाते हैं। लेकिन हाँ, ये मेथड है। आज के टाइम के जो सिंपल मेथड हैं वो हैं, मार्केट में माइकोराइजा के पैकेट मिलते हैं, जैसे अपने शुगर के पैकेट्स हैं जो नॉर्मल है, आपके पास गुटखा है, अदर चीज़ें हैं, पैकेट्स को बस उसे काटो और इस एरिया की सॉइल में मिला दो, ख़त्म काम। उस पैकेट्स में माइकोराइजा के जो माइसीलियम है या स्पोर्स होते हैं जो आराम से इंश्योर कर देते हैं, क्योंकि इसमें ये श्योरिटी होती है कि हाँ यहाँ माइकोराइजा पहुँच गया है। अब आता है अपना दूसरा इम्पोर्टेंट टॉपिक, वो है fertilisers. Fertilisers specially bio fertilisers. Fertiliser जैसे कि हम लोग खेतों में यूज करते हैं एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, वो तो अपने लिए यहाँ इम्पोर्टेंट नहीं है। अपने लिए है बायो फर्टिलाइज़र, क्योंकि हम लोग ऑर्गेनिक टाइप की चीज़ हैं, यहाँ फॉरेस्ट इकोसिस्टम में इनऑर्गेनिक चीज़ें डाल करके सिस्टम को बर्बाद नहीं कर सकते, तो हम लोग ऑर्गेनिक सिस्टम को यहाँ यूज करेंगे। बायो फर्टिलाइज़र से जुड़ी हुई कई बार आपने न्यूज़ें भी देखी होंगी, जैसे कि वर्मी कंपोस्ट है, बायो फर्टिलाइज़र ही है। इससे जैसे कि आप डीएफओ हैं और आप ट्राइबल एरिया में इन लोगों की इनकम बढ़ाना चाहते हैं, या फिर एक टाइप से इसे स्वच्छ भारत अभियान से भी जोड़ सकते हैं कि जो ट्रैवल एरिया हैं या अर्बन एरिया है, यहाँ पर जो डेयरी फार्म है वहाँ से बहुत सारा रेजिड्यू निकलता है जिससे वो डंप कर देते हैं। और अगर सपोज आपके एरिया इससे जुड़ा हुआ है तो आपको समस्याएँ खड़ी हो सकती हैं। तो आप कैसे उसे एक प्रॉफिटेबल बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फर्टिलाइज़र यहाँ पर सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, उन्हें जोड़ दो आप, जो ट्राइबल्स एरिया के सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं। जैसे कि यहाँ पर कर्नाटक गवर्नमेंट है, वो अठारह हज़ार वुमेंस को ट्रेनिंग देने की बात कर रहे हैं। और ये सेल्फ हेल्प ग्रुप मीन्स एक टाइप से वुमेन एम्पावरमेंट हो गया। ट्राइबल एरिया से हैं तो ट्राइबल्स की जो अपना एक एम है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कि ट्राइबल्स की फॉरेस्ट पर जो डिपेंडेंसी है उसे कम की जाए, जिससे फॉरेस्ट को प्रोटेक्शन वाला जो एंगल है उसे इम्प्रूव कर दिया जाए। तो यहाँ इस टाइप की चीज़ों से उनकी इनकम जनरेट हो जाती है। तो आप बायो फर्टिलाइज़र को भी ले सकते हैं इसमें। मेक फार्मर, फार्मर्स की इनकम डबल करना है, वहाँ पर बायो फर्टिलाइज़र को प्रमोट कर सकते हैं। और इस टाइप से एक टाइप से आप रूरल एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट कर रहे हैं। तो ये अपना सोशल एंगल रहता ही है डिपार्टमेंट का, वहाँ पर आप ले सकते हो इंटरव्यू के एंगल से। यहाँ अपना जो बायो फर्टिलाइज़र है इसका सेंस होता है, बायो का मतलब लिविंग थिंग, फर्टिलाइज़र का मतलब लिविंग थिंग को एज ए केमिकल या वो प्रोडक्ट जो किसी प्लांट की फर्टिलिटी, उत्पादन क्षमता, प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करे। तो इसमें ऐसा हो सकता है कि आप ये डेफिनेशन सेंस में लें तो या तो इसमें कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है या उस लिविंग ऑर्गेनिज्म से डिराइव्ड प्रोडक्ट, जैसे कि आप जो केचुआ है उसे भी ले सकते हो, अर्थवॉर्म, या उसके जो प्रोड्यूस है उसने जो भी आ, निकाला है, जो रेजिड्यू उसने प्रोड्यूस की है, उन्हें आप ले सकते हो। ये दोनों ही है, लिविंग ऑर्गेनिज्म या उसकी डिराइव्ड प्रोडक्ट, इनको एज ए फर्टिलाइज़र यूज़ करना, उसे बोलेंगे बायो फर्टिलाइज़र। अब बायो फर्टिलाइज़र में बहुत सारी कैटेगरी है, जैसे कि कुछ बायो फर्टिलाइज़र हैं जिनका एम है, क्योंकि अक्सर अपनी जो इंडियन सॉइल है, चाहे वो फॉरेस्ट सॉइल हो या एग्रीकल्चर की सॉइल, उसमें नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी है। तो कुछ फर्टिलाइज़र हैं जो हम लोग नाइट्रोजन के हिसाब से टारगेट करते हैं, कुछ फर्टिलाइज़र हैं जिन्हें हम फॉस्फेट के हिसाब से टारगेट करते हैं, कुछ जनरल बायो फर्टिलाइज़र हैं जैसे कि वर्मी कंपोस्ट, आप इसे वर्मी कंपोस्ट भी यहाँ डायग्राम में लिख लें। एक नॉर्मल कॉमन सा है कंपोस्ट जिसमें ना केवल टारगेटेड मिनरल्स, टारगेटेड जो भी आपका एलिमेंट है उस वो, इसके अलावा भी बहुत सारा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपोनेंट है वो भी मिल जाता है। तो इन्हें देखते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र, जैसे फॉरेस्ट सॉइल में अक्सर नाइट्रोजन की कमी होती है, वाटर लॉगिंग एरिया में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है।
क्योंकि एनारोबिक बैक्टीरिया जो भी नाइट्रोजन थे उसे ख़त्म कर देते हैं। तो यहाँ बहुत सारे बैक्टीरिया हम लोग यूज करते हैं। इनमें मेनली दो कैटेगरी हैं। एक वो कैटेगरी है बैक्टीरिया की जो किसी प्लांट के साथ सिम्बायोटिक रिलेशन में बना लेते हैं, जैसे माइकोराइजा था, माइकोराइजा फंजाई और प्लांट के बीच में था। यहाँ पर कुछ टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे वो बैक्टीरिया हो सकते हैं, मेनली बैक्टीरिया है, कुछ साइनोबैक्टीरिया है यानी कि प्रिमिटिव बैक्टीरिया है, वो कुछ टाइप के जो हैं वो सिम्बायोटिक रिलेशन है। सिम्बायोटिक है तो वो नोड फॉर्मेशन करेंगे, नोडुलेशन फॉर्मेशन होगा, और नॉन सिम्बायोटिक है तो वो एयर में फ्री लिविंग रहेंगे। तो इस टाइप के हैं जो नाइट्रोजन के टारगेट करेंगे। जैसे एग्जांपल में राइजोबियम हम लोग पढ़ चुके हैं, लेग्यूम्स में होता है, कैजोराइना और एलनस में एक बैक्टीरिया होता है फ्रैंकिया, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। यही एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी वजह से कैरो, कैजोराइना कोस्टल एरिया की जो एफोरेस्टेशन काम है वहाँ आसानी से लग जाता है, कंपेयर टू जो अदर स्पीसीज है वो वहाँ पर ग्रो नहीं कर पाती हैं, क्योंकि कोस्टल एरिया की जो सैंडी सॉइल है उसमें नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा कमी रहती है, और नाइट्रोजन नहीं होगा तो प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा, यानी कि प्लांट का कोई नया पार्ट बन ही नहीं पाएगा, पत्तियाँ तक नहीं बन पाएंगी। तो यहाँ नाइट्रोजन एसेंशियल पार्ट है। तीसरा है एजोला, एनाबीना एजोली। ये सारी चीज़ें हैं, आप लोग इन्हें पढ़ सकते हैं एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम के हिसाब से। अदरवाइज आप एक दो एग्जाम्पल याद रख लो फ्रैंकिया का, राइजोबियम का, कि लेग्यूमिनस में राइजोबियम है, नॉन लेग्यूम, नॉन लेग्यूमिनस में मेनली कैजोराइना और एल्डर में या एलनस में फ्रैंकिया है। सिम्बायोटिक में है एजोटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम है, क्लोस्ट्रीडियम है, ऑसिलेटोरिया है। ये सारी चीज़ें नॉन सिम्बायोटिक तरीके से नाइट्रोजन की फिक्सेशन करती हैं। फॉस्फेट के लिए कुछ अलग फंजाई हैं, जैसे कि फ्यूजेरियम है, बैसिलस है, फंजाई है और ये बैक्टीरिया है। यानी कि ये वो हैं जो बैक्टीरिया हैं या फंजाई हैं जो आजकल पैकेट्स में आते हैं, और इन्हें हम प्लांट के साथ जहाँ ग्रो कर रहे हैं, जो मिट्टी जो गड्ढा खोदते हैं उसी में डाल देते हैं थोड़ा। तो ये क्या करेंगे, अगर suppose symbiotic nitrogen fixation bacteria है तो ये उस एरिया में जैसे अपना प्लांट ग्रो करेगा उसके रूट्स के साथ जा कर के वहाँ पर नोड का फॉर्मेशन कर लेंगे और उस नोड्स में जाके रहने लगेंगे, और ये यहाँ पर नाइट्रोजन जो है वो भर भर के प्रोड्यूस करेंगे, जिसे हम अपने प्लांट्स आसानी से गेन कर सकते हैं। यहाँ राइजोबियम के स्ट्रक्चर है, वैसे अपने लिए कोई मतलब की नहीं है, आप लोगों ने वैसे इलेवन ट्वेल्थ की बायोलॉजी में पढ़ा हुआ है इसे। ये पी है, स्वीट पी जो है, इसकी रूट्स में कैसे राइजोबियम इंटर करता है, वो यहाँ पर लैग हीमोग्लोबिन बनाएगा। ये नोड्यूलर के एक स्ट्रक्चर है, ये अपने लिए सेंस यहाँ नहीं आएगी। कैजुराइना का केस बता ही चुका हूँ कि फ्रैंकिया बैक्टीरिया होता है जिसकी वजह से ये कोस्टल रीजन में आसानी से ग्रो कर जाता है, क्योंकि कोस्टल रीजन का इतना स्ट्रेस इन्वायरमेंट है कि अदर चीज़ें नहीं ग्रो कर पाती हैं। तो लास्ट क्वेश्चन आता है कि आखिर बायो फर्टिलाइज़र के हमें फ़ायदे क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं। तो पहला बेनिफिट ये है कि अगर हमने बायो फर्टिलाइज़र प्लांट्स को दे दिया तो जैसे वर्मी कंपोस्ट हैं तो वो बायो फर्टिलाइज़र में ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक बहुत सारे पहले से ही मिनरल्स अवेलेबल हैं। जो अर्थवॉर्म था उसने जो टिपिकल टाइप के केमिकल थे उन्हें कंज्यूम करके सिंप्लीफाई मिनरल्स कर दिए, जिन्हें प्लांट्स जो है वो सीधे एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इस टाइप से ये सॉइल की फर्टिलिटी या साइट है उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं। दूसरा बायो फर्टिलाइज़र क्या करेंगे, जैसे बहुत सारे बैक्टीरिया हैं जो उसके साथ नाइट्रोजन सिंथेसिस करेंगे, बहुत सारे ये एंजाइम है वो भी प्रोड्यूस करेंगे, ये प्लांट के अंदर है सिम्बायोटिक है और बहुत सारे एंजाइम प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो इससे प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो बहुत रैपिड हो जाती है। अब सॉइल में अगर नाइट्रोजन का लेवल बढ़ेगा तो इसका रिजल्ट होगा कि सॉइल की जो प्रॉपर्टी है उसका केमिकल कंपोजिशन है वो भी चेंज होगा। ये डिजीज़ रेजिस्टेंस भी बढ़ाते हैं प्लांट की। कैसे? वही दो मैकेनिज्म है। एक तो ये बहुत सारे टाइप के एंजाइम हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं, नाइट्रोजन प्रोड्यूस करते हैं, जिससे प्लांट हेल्दी होता है। दूसरा ये बहुत सारे टाइप के डिफेंसिव केमिकल भी प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि यहाँ सिम्बायोटिक रिलेशन है। अगर मैन प्लांट मर गया तो फिर ये तो भाई ख़त्म। तो जब प्लांट किसी डिजीज़ से लड़ता है तो ये भी उस डिजीज़ से लड़ता है। एक टाइप से प्लांट जो केमिकल प्रोड्यूस करता है उसको ये भी बहुत भर भर के प्रोड्यूस करता है, फिर डिजीज़ रेजिस्टेंस में भी ये हेल्प करता है। और रूट जोन यानी कि नीचे का जो एरिया है सॉइल वाला, उसमें तो इतने केमिकल रिलीज करता है कि बहुत सारे जो नेमेटोड्स हैं वो रूट्स पे अटैक भी नहीं करते हैं, बोलते हैं भाई कौन इसकी तरफ जाए, छोड़ देते हैं वो। प्लांट्स की जो टॉलरेंस है डिजीज से लड़ने की, सॉइल में जो इशू होंगे उनसे भी लड़ने की, तो बढ़ जाएंगे। और इनहांस वाटर और न्यूट्रिएंट अपटेक, यहाँ एक्टोमाइकोराइजा है क्योंकि फंजाई को भी हम लोग as a bio fertiliser use कर सकते हैं। फंजाई के पूरे एडवांटेज यहाँ पर आपके आ जाएंगे, क्योंकि बायो फर्टिलाइज़र में केवल नाइट्रोजन वाले ही नहीं है, यहाँ फंजाई भी तो as a bio fertiliser use कर सकते हैं हम लोग, तो वो आ गया। अब यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप के क्वेश्चन है, write notes on role of micro organism and rhizobium in ameliorating soil. Forest soil को सही करने में, एमिलियोरेट करने में इनका क्या रोल है। सीधी सी बात है कि बायो फर्टिलाइज़र जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म या राइबो-, राइजोबियम, ये क्या करेंगे, सॉइल की जो सपोज पीएच बहुत ज़्यादा है या पीएच कम है उसे न्यूट्रल करने की कोशिश करते हैं। जो एक्सेस में हाइड्रोजन आयन है या एक्सेस में कोई केमिकल है, ये ट्राई करेंगे कि वो केमिकल कम से कम हो जाए, जिससे पीएच है वो एक बीच की रेंज में आ जाए, वहाँ पर ये रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो प्लांट वेजिटेशन ग्रोथ नहीं हो पा रही है, वेजिटेशन को ग्रोथ को प्रमोट करेंगे, उस रीजन में ज़्यादा से ज़्यादा रूट प्रोड्यूस होंगी। रूट होने का मतलब है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स होंगे तो उनकी लीफ लिटर गिरेगा, इससे सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ जाएगी और सॉइल का पीएच को हद तक प्लांट भी अमेंड कर देंगे उसमें, तो वहाँ पर इनका रोल आ जाएगा। बहुत सारे मिनरल्स जो फिक्स होंगे उन्हें अवेलेबल फॉर्म में करेंगे तो सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ेगी, वहाँ पर इनका रोल आ गया। Describe the role of micro organism ameliorating soil, same है ये, पहले IFoS 2009 में पूछा, फिर 13 में उसी को पूछ लिया, और ऐसा इन्होंने 18 में पूछ लिया था उत्तराखंड वालों ने। नेक्स्ट टॉपिक है अपना न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, फॉरेस्ट सॉइल से रिलेटेड है। कोई एक प्लांट्स अगर है उसे नेचुरल ग्रोथ करने के लिए टोटल 7 टाइप के मिनरल्स या एलिमेंट्स की ज़रूरत होती है। अब आपको 17 याद नहीं रखना, ऑब्जेक्टिव एग्जाम नहीं है, बस एक डेफिनेशन से याद रख लो कि हाँ न्यूट्रिएंट 17 टाइप के होते हैं जिन्हें प्लांट्स की अपनी प्रॉपर ग्रोथ के लिए ज़रूरत पड़ती है। अब ये 17 ही चाहिए और नहीं, ज़्यादा नहीं चाहिए, कम नहीं चाहिए। ये कैसे हुआ? क्योंकि एनॉन एक भाई साहब थे जिन्होंने एक क्राइटेरिया डिसाइड किया था। उन्होंने बोला था कि कोई भी मिनरल्स को हम कब मानेंगे कि ये इसेंशियल है, कि जैसे कोई मिनरल्स है अगर उसकी कमी हो जाए तो प्लांट्स में कोई डिसीज या डेफिशिएंसी हो जाए और प्लांट अपनी लाइफ सही से कंप्लीट नहीं कर पाएगा जब तक वो मिनरल्स की पूर्ति ना की जाए, और वो मिनरल्स की जो कमी है वो किसी दूसरे मिनरल से ना होकर उसी मिनरल से ही पूर्ति की जा सकती है, किसी दूसरे मिनरल से सब्सटीट्यूट नहीं किया जा सकता। और ये तीसरा कंडीशन है कि मिनरल्स डायरेक्टली प्लांट पर इन्फ्लुएंस करता हो, ऐसा नहीं कि इसने इसका उसका उसने उसने उससे ऊँट की पूंछ से ना बंधे हो, डायरेक्ट इम्पैक्ट देते हो प्लांट की ग्रोथ पे। तो ऐसे इनने एसेंशियल क्राइटेरिया दे रखा था। अब यहाँ पर क्वेश्चन आया था, what are the source and nature of element consider as essential nutrient. Source and nature of element consider as essential element. यहाँ पर उसने ये नहीं पूछा था कि एसेंशियलिटी का कॉन्सेप्ट क्या है, किसे हम एसेंशियल मानेंगे। उसका कहना है कि जो एसेंशियल मिनरल्स हैं उनका कौन सोर्स है, कहाँ से वो मिनरल्स हैं जिसे प्लांट एब्जॉर्ब करता है और किस फॉर्मेट में करता है। बेसिकली वही सेंस जाने वाला था इसका। तो मैं थोड़ा रफली बता देता हूँ कि अब आज के टाइम पे हम लोग 17 मानते हैं। जब ये एसेंशियलिटी का कॉन्सेप्ट आया था तब 16 थे, अभी रिसेंटली इसमें निकल जोड़ दिया गया है। इनमें भी ये जो 17 हैं इसमें दो कैटेगरी हैं, एक को बोलते हैं मैक्रो एलिमेंट, दूसरे को बोलते हैं माइक्रो। मुझे याद नहीं होता तो मैं मैक्रो को याद करता हूँ, माइक्रो को रट्टा ही नहीं मारता हूँ। मैक्रो में कौन कौन से हैं याद नहीं होता है तो समझ लिया कि इसमें जैसे कॉफ़ी है, कॉफ़ी कैल्शियम या मिल्क डाल रहे हैं तो मिल्क में क्या है, कैल्शियम है। यहाँ पर ये मग है, मग में ये एस है मतलब सल्फर, और ये क्या है, मग है यानी कि मैग्नीशियम। देखो सबको पता होता है कि C H O calcium carbon hydrogen oxygen normal है। एन पी के सभी को याद हो जाता है कि मेनली हम इन्हीं को इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि ये मेजर है।
फार्मर जब भी देते हैं एन पी के देते हैं, क्यों? क्योंकि ये मेजर है, बस याद नहीं रहते हैं। कैल्शियम, सल्फर और मैग्नीशियम वो इस पिक्चर से याद आ जाते हैं। तो ये नौ मिनरल्स हैं जो मैक्रो एलिमेंट या मैक्रो न्यूट्रिएंट है। बकाया के जो हैं नौ ये हो गए, तो अपने बचे आठ, ये माइक्रो में आते हैं। थोड़ा बहुत गुंताड़ी से काम हो जाता है, ज़्यादा आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। अपना क्वेश्चन आया था उसके हिसाब से इनके सोर्स क्या है और इन्हें हम किस फॉर्म में लेते हैं। तो सी एच ओ ये जनरली सीधे एटमॉस्फेयर ले, ले लिया जाता है। नाइट्रोजन है वो हम लोग या प्लांट्स जो है वो एन एच थ्री या एन एच फोर पॉजिटिव के फॉर्म में है, एन ओ थ्री निगेटिव के फॉर्म में, इस टाइप फॉर्मेट में है, उनमें लिया जाता है। इसे लिख लो। फास्फोरस है वो जनरली सॉइल से आता है, नाइट्रोजन तो एटमॉस्फेयर से है। ये सॉइल है इसका रिजर्व फास्फोरस का, और ये सॉल्युबल फॉस्फेट फॉर्म है। इसके भी हैं P O four, H three P O four बनता है, तो यहाँ पर एच थ्री गायब हो जाता है। तो यहाँ पर लिखा होता है कि जैसे H P O four two negative या P O four three negative, इस फॉर्मेट में ये इसे एब्जॉर्ब करेगा। पोटेशियम है, बस इतना याद रख लो, बहुत है, थोड़ा बहुत पढ़ोगे इनफ है, ज़्यादा संभव भी नहीं है डिटेल में पढ़ना। अब लास्ट टॉपिक आ जाता है अपना, ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनकी साइकिलिंग पढ़ना। वैसे हम लोग एग्रो Forestry में देखेंगे और ये इसका लास्ट पार्ट है। यहाँ समझाने का पर्पज़ है जिससे चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ जाएं जैसे जैसे हम आगे बढ़ें। प्लांट्स के अंदर न्यूट्रिएंट साइकिलिंग दो टाइप की होती है, एक है इंटरनल और दूसरी है एक्सटर्नल। इसे समझते हैं। एक प्लांट्स है, इसका ये पार्ट है, ये उसका कोई ओल्ड लीफ वाला पार्ट है और ये नया पार्ट है जिसमें अभी डेवलपमेंट हो रहा है। ये ओल्ड पार्ट है जिसकी लीव्स गिरने वाली है। आपने देखा होगा कि जो लीव्स हैं जब वो एंड हो उनकी लाइफ का तो वो येलो कलर की हो जाती हैं। येलो कलर का मतलब इसके जो मेजोरिटी मिनरल्स हैं, जब ये इस लीफ की लाइफ ख़त्म होने वाली है तो मेजोरिटी जो मिनरल्स है वो प्लांट्स है इन्हें वापस एब्जॉर्ब करके अपटेक करके जो यंग एरिया है जहाँ पर न्यू लीव्स का फॉर्मेशन है इस मिनरल्स को वहाँ पर पहुँचा देता है। यानी कि इस प्लांट्स को जितने भी न्यू लीव्स के फॉर्मेशन के लिए मिनरल्स की ज़रूरत है वो कहाँ ज़मीन से एब्जॉर्ब करता रहेगा, वो सेल्फ सफिशिएंट बनने की कोशिश, आत्मनिर्भर बनने की ट्राई करता है। अबाउट ये लगभग सिक्सटी परसेंट से सेवेंटी परसेंट तक मिनरल्स हैं वो रिसाइकिल कर लेता है। पुराना पार्ट जब उसकी डेथ होने वाली है वहाँ से सारे मिनरल्स को एब्जॉर्ब करके नए में पहुँचा देता है। तो इस टाइप से ये जो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग है ये है इंटरनल।
यहाँ पर न्यूट्रिएंट ट्री के अंदर ही अंदर मूव कर गए पुराने एरिया से नए एरिया में। दूसरा है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल में क्या है कि कोई लीफ है वो गिर गई, जब लीफ सेडिंग हो गई तो इसमें कुछ मिनरल्स होंगे, वो एटमॉस्फेयर में आ गए, मीन्स प्लांट की बॉडी से बाहर चले गए। ये मिनरल्स हैं वो यहाँ सॉइल जो है उसमें गिरेंगे, यहाँ पर लीफ का डिकम्पोजिशन होगा, ये फ्री हो जाएंगे, इन्हें वाटर वापस जो रूट्स हैं वो एब्जॉर्ब कर लेंगे और वापस सिस्टम में आ गया। इसे बोलेंगे एक्सटर्नल न्यूट्रिएंट साइकिलिंग। तो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग एक है इंटरनल और दूसरी एक्सटर्नल। और जो एक्सटर्नल न्यूट्रिएंट साइकिलिंग है उसकी तीन कैटेगरी होती है। वो ओपन हो सकती है, क्लोज हो सकती है और ओपन एंड क्लोज दोनों हो सकती है। इसे और समझते हैं जिससे हम लोग आगे समस्या ना आए। इसे ओपन या इसे लीकी बोल देते हैं, यानी कि लीकेज है। इसे मतलब आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे एग्रीकल्चर का कोई फार्म है, यहाँ पर जो क्रॉप लगी है वो छोटी-छोटी है, इसका स्मॉल रूट सिस्टम है। अगर कोई मिनरल्स है वो इससे इस रूट जोन से नीचे चला गया तो उस मिनरल्स को पकड़ने वाला नहीं है, वो मिनरल सीधा इस प्रोडक्शन सिस्टम से बाहर चला जाता है। इसलिए इस न्यूट्रिएंट साइकिलिंग को बोला जाता है ओपन या लीकी। जो अपना फार्म, एग्रीकल्चर फार्म वाला इकोसिस्टम है न्यूट्रिएंट का, वो ओपन या लीकी है, उसमें न्यूट्रिएंट अक्सर लीकेज होते रहते हैं नीचे की तरफ। जबकि जो फॉरेस्ट इकोसिस्टम है उसे बोला जाता है close external nutrient cycling. Close क्यों? क्योंकि फॉरेस्ट में वेजिटेशन के डिफरेंट स्ट्रेटा हैं ऊपर, और उसी टाइप के उनके जो रूट्स के जोन है वो अलग है। जो छोटी वेजिटेशन है वो इसका रूट जोन ये है, डीप है उसका ये है, और डीप है उसका ये है, और डीप है वो और है नीचे है। तो कोई मिनरल्स है वो भाग के नीचे गया तो ये जोन में फंस गया, यहाँ के रूट ने रिसाइकिल कर लिया, यहाँ से बच गया तो इधर आ गया, यहाँ से बच गया तो इनने पकड़ लिया, और यहाँ से भी बचा तो लास्ट तक पकड़ लिया। तो चार पांच वगैरह फिल्टर होके जाता है, न्यूट्रिएंट बच नहीं पाता, वो रिसाइकिल वापस हो ही जाता है प्रोडक्शन सिस्टम में। तो इसलिए फॉरेस्ट का जो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग है उसे बोला जाता है क्लोज न्यूट्रिएंट साइकिलिंग। और जो अपना एग्रो Forestry है, जो फॉरेस्ट और एग्रीकल्चर क्रॉप के बीच का है, उसे ओपन और लीकी यानी कि ओपन और क्लोज के बीच में रखा गया है। न्यूट्रिएंट साइकिलिंग पे आके ये अपना पार्ट जो है वो यहाँ के ख़त्म हो जाता है।